भारतिय जन्ता पार्टी ने अपने दो सबसे बुजूर्ग और पार्टी के संस्थापक सदस्यों की जिस तरह से टिकेट काटी और बाद में उन्हें पार्टी के स्टार प्रचारगों की लिस्ट में भी बाहर कर दिया इस बात पर बीजेपी में भले ही कोई विरोध ना हुआ हो लेकिन विपक्ष इस बात का विरोध करने में जुटे पड़े हैं इस मामले पर आम आदमी पार्टी के सयोजक और दिल्ली के मुखेमंतरी अर्विंद केजरिवाल ने बीजेपी पर ताजा निशाना साथा केजरिवाल ने ट्वीट करते हुए लिखा कि मोदी जी ने जिस तरह से अपने बुजर्गों आदवानी जी और मुनली मनोहर जोशी का अपमान किया है ये हिंदू संस्कृति के बिलकुल खिलाफ है हिंदू धर्म में हमें बुजर्गों का सम्मान करना सिखाया गया है